नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir के चैनल पे आपका एक बार फिर स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती TRE 3.0 में टीजीटी प्लस पीजीटी इतिहास का Practice Set 29 है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला Practice Set देखना चाहते हैं 28 तक, तो उसका प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है बीपीएससी एग्जाम, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूँ, तो वहाँ से भी आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। और ये आधुनिक भारत के इतिहास से संबंधित क्वेश्चन है। यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? केशव चंद्र सेन, दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय या देवेंद्रनाथ टैगोर। तो ब्रह्म समाज की स्थापना की अगर बात करते हैं तो ये की गई थी राजा राम मोहन राय के द्वारा। कब की गई थी? तो 1828 इसका डेट है। कहाँ पर की गई थी? तो कोलकाता में। पहले नाम था कलकत्ता, अब इस समय कोलकाता। तो कोलकाता में इसकी की गई थी 20 अगस्त 1828 इसका एक्यूरेट अगर डेट देखेंगे तो है। क्वेश्चन नंबर 2 पर आते हैं। दूसरा नंबर देखिएगा, राजा राम मोहन राय की पुस्तक गिफ्ट टू मोनोथिसस मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई है? दिया है संस्कृत में, फारसी में, बंगाली में या अरबी में। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, फारसी में। मूल रूप से किस भाषा में लिखी गई है? फारसी में लिखी गई है। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 3 पर आते हैं। तीसरा नंबर देखिएगा, फारसी में लिखी गई पुस्तक गिफ्ट टू मोनोथिस्ट के लेखक कौन हैं जिन्होंने जिसमें अनेकेश्वरवाद की निंदा की गई है? सेम वही क्वेश्चन है, थोड़ा सा पलट दिया गया है। यहाँ पर आंसर देखिए हो जाएगा राजा राम मोहन राय। ये वाला ऑप्शन ही इसमें सही हो जाएगा, राजा राम मोहन राय। इसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर चौथे पर। चौथा नंबर देखिएगा, 19वीं शताब्दी में ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? ईश्वरचंद्र विद्यासागर, रामकृष्ण परमहंस, राजा राम मोहन राय या स्वामी विवेकानंद। सेम वही क्वेश्चन है, थोड़ा सा चेंज कर दिया है। 19वीं शताब्दी पूछा है, ब्रह्म समाज की स्थापना, तो यहाँ भी आंसर हो जाएगा आपका राजा राम मोहन राय। अभी डेट बताए हैं 20 अगस्त 1828 को कोलकाता में राजा राम मोहन राय ने जो है स्थापना की थी ब्रह्म समाज की। क्वेश्चन नंबर 5 पर आते हैं। पांचवा नंबर देखिएगा, यहाँ पर दिया है स्वामी दयानंद के कुछ अनुयायियों ने डीएवी नामक स्कूलों का, यहाँ स्कूल होना चाहिए, कट गया है, तो स्वामी दयानंद के कुछ अनुयायियों ने डीएवी नामक स्कूलों और कॉलेजों का एक नेटवर्क शुरू किया। डीएवी में ए का क्या तात्पर्य है, यह ए का क्या रूप है? तो यहाँ पर देखिए ए का क्या तात्पर्य है, ए का क्या रूप है, ये पूछा जा रहा है। यहाँ पर दिया है एंग्लो, आथर, एंजल या एक्सेप्ट। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए एंग्लो। क्या हो जाएगा? एंग्लो। तो एंग्लो सही हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर पूरा फुल फॉर्म देखेंगे तो दयानंद एंग्लो वैदिक ये नाम था इसका, डीएवी का। तो दयानंद सरस्वती द्वारा जो है ये खोला गया था, ये इसका नेटवर्क शुरू किए थे। हाँ, निजी क्षेत्र का अगर देखा जाए, निजी क्षेत्र के मामले में तो भारत का ये सबसे बड़ा विद्यालय या कॉलेज कह सकते हैं इसको। कथन कारण से क्वेश्चन है, देखिए कथन कारण वाला क्वेश्चन। आर्य समाज और स्वामी दयानंद सरस्वती के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दिया है यहाँ पर एक कथन दिया है, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम मूल शंकर था, ये तो सही है, मूल शंकर तिवारी था, सही है। स्वामी दयानंद सरस्वती गुजरात के मूल निवासी थे, ये भी सही सुमेलित सही है कथन। और सी दिया है कथन, आर्य समाज की स्थापना 1875 में हुई थी, ये भी सही है। तीनों सही है। यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए, छठा का आंसर हो जाएगा ए, तीनों सही है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर सात पर आते हैं। सातवां नंबर देखिएगा, लाला लाजपत राय किस संगठन के एक सक्रिय सदस्य थे? लाला लाजपत राय किस संगठन के एक सक्रिय सदस्य थे? ब्रह्म सभा, प्रार्थना सभा, आर्य समाज या ब्रह्म समाज? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, आर्य समाज से संबंधित है। किससे थे? आर्य समाज से संबंधित थे। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं। आठवां नंबर देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी सुधारवादी संस्था, निम्नलिखित में से कौन सी सुधारवादी संस्था वेदों को समस्त ज्ञान का स्रोत मानती थी? तो कौन सी समाजवादी संस्था है, सुधारवादी संस्था वेदों को समस्त ज्ञान का स्रोत मानती थी? यहाँ पर देखिए ऑप्शन दिया है प्रार्थना समाज, आर्य समाज, ब्रह्म समाज या थियोसोफिकल सोसाइटी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, आर्य समाज। तो आर्य समाज की स्थापना की अगर बात करें तो 1875 में दयानंद सरस्वती द्वारा, ये 75 है, बंबई में की गई थी इसकी स्थापना। और बाद में इसका अगर मुख्यालय बना था, बाद में इसका मुख्यालय लाहौर भी बनाया गया था।
वेदों की ओर चले, ये इनका नारा था। क्वेश्चन नंबर नौ पर आते हैं। देखिए यहाँ पर डेट दे दिया है। निम्नलिखित में से किसने 1875 में आर्य समाज की स्थापना की? तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपका डी, दयानंद सरस्वती। कौन थे? दयानंद सरस्वती। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं। दसवां नंबर देखिएगा, निम्नलिखित में से किस आंदोलन की शुरुआत बंगाल में हुई थी? किस आंदोलन की शुरुआत जो है बंगाल में हुई थी? आर्य समाज, प्रार्थना समाज, रामकृष्ण मिशन या सत्यशोधक समाज? यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, प्रार्थना समाज की। तो बंगाल में हुई थी प्रार्थना समाज की। सारे प्रार्थना समाज नहीं होगा। यहाँ पर आंसर हो जाएगा, मिस्टेक हुआ है, सी ऑप्शन हो जाएगा रामकृष्ण मिशन की। किसकी हुई थी? रामकृष्ण मिशन की। किस आंदोलन की शुरुआत बंगाल से हुई थी? रामकृष्ण मिशन की। स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा जो है, सॉरी स्वामी विवेकानंद, स्वामी विवेकानंद द्वारा जो है ये स्थापना किया गया था रामकृष्ण मिशन अठारह सौ संतानवे ईस्वी में। कहाँ पर? बंगाल में। बंगाल, बंगाल में कहाँ पर अगर पूछेगा तो कोलकाता इसका आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा कोलकाता में अठारह सौ संतानवे, एक मई अगर एग्जैक्ट डेट देखना चाहें तो एक मई कोलकाता में। इसका मुख्यालय बेलूर था। अगर मुख्यालय पूछेगा कहाँ पर था तो बेलूर में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आते हैं। ग्यारह नंबर देखिएगा, करसन, करसन दास, करसन दास मूलजी और ददोबा पांडुरंग से जुड़े थे, जिसने जाति व्यवस्था जैसी बुराइयों के खिलाफ काम किया और विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहित किया। रामकृष्ण मिशन, परमहंस मंडली, आर्य समाज या ब्रह्म समाज? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, परमहंस मंडली से। किसे थे? परमहंस मंडली से। परमहंस मंडली की अगर स्थापना की बात करें तो अठारह सौ उनचास में हुआ था, याद रखिएगा अठारह सौ उनचास में। कहाँ पर? बंबई में। क्वेश्चन नंबर बारह है, रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? स्वामी दयानंद, देवेंद्रनाथ टैगोर, स्वामी विवेकानंद या आत्माराम पांडुरंग? यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, स्वामी विवेकानंद। तो एक मई अठारह सौ संतानवे याद रखिएगा इसका डेट, एक मई अठारह सौ संतानवे को कोलकाता में।
स्वामी विवेकानंद। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं। तेरह नंबर देखिएगा, यहाँ पर दिया है संस्थापक और उसके द्वारा स्थापित सामाजिक संगठन के उचित मिलान वाले सामाजिक धार्मिक विकल्प की पहचान करें। कौन से इसमें सही मिलान है, सुमेलित है, ये पूछना चाह रहा है। तो स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण मिशन यही सही सुमेलित है। इसके बाद रामकृष्ण परमहंस, रामकृष्ण ये सुमेलित नहीं, राजा राम मोहन राय आर्य समाज ये भी गलत है, ब्रह्म समाज दयानंद सरस्वती ये गलत है। पहला वाला ऑप्शन इसमें सही सुमेलित है, तो तेरह का आंसर हो जाएगा ए। चौदह नंबर देखिएगा, चौदह नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है यहाँ पर, शिकागो यूएसए में वह विश्व धर्म सम्मेलन किस वर्ष में आयोजित किया गया था जिसमें स्वामी विवेकानंद की धर्म विषयक वक्तव्य को एक मुख्य आकर्षक के रूप में शामिल किया गया था। यहाँ पर दिया है उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी, अठारह सौ बयासी, अठारह सौ नवासी, अठारह सौ तिरानवे। तो यहाँ पर डेट पूछा है तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। स्वामी विवेकानंद का अगर वास्तविक नाम अगर पूछता है तो इनका वास्तविक नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आते हैं, स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम क्या था। यहाँ पर गुरु पूछ लिया है तो स्वामी विवेकानंद के गुरु का नाम क्या था, तो दिया है रमण महर्षि, परमहंस योगानंद, आदि शंकराचार्य या रामकृष्ण परमहंस। यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, रामकृष्ण परमहंस। तो ये स्वामी विवेकानंद के गुरु थे रामकृष्ण परमहंस, तो डी सही हो जाएगा यहाँ पर आंसर आपका। क्वेश्चन नंबर आते हैं सोलह नंबर पर। सोलह नंबर देखिएगा, थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? यहाँ पर दिया है justice Ranade, madam Blavatsky, Annie Besant या बाल गंगाधर तिलक। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक पूछ रहा है कौन थे, तो यहाँ पर बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, मैडम ब्लावटस्की। कौन थी? मैडम ब्लावटस्की। ये कहाँ की थी? तो ये रूसी महिला थी, याद रखिएगा। और थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना कब की गई थी? तो अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में की गई थी। कहाँ पर की गई? तो ये न्यूयॉर्क में की गई थी। कहाँ पर की गई थी? न्यूयॉर्क यानी यूएसए में की गई थी थियोसोफिकल सोसाइटी की। लेकिन इसका मुख्यालय जो है मद्रास के अड्यार में खोला गया था। अड्यार, मद्रास के अड्यार में इसका मुख्यालय खोला गया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह पर आते हैं। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिएगा, सत्रह नंबर क्वेश्चन पर आते हैं।
भारत की थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? भारत के थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? एनी बेसेंट, वोमेश चंद्र बनर्जी, राम प्रसाद बिस्मिल या सुभाष चंद्र बोस। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, सॉरी, यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए, एनी बेसेंट। तो भारत की यहाँ पूछा है थियोसोफिकल सोसाइटी के संस्थापक एनी बेसेंट ने की थी अठारह सौ तिरानवे में। ये पूछेगा अठारह सौ तिरानवे में इसका डेट है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक थे जो भारत में मुसलमानों के पुनरुत्थान के लिए काफी हद तक उत्तरदायी था? मिर्जा गुलाम अहमद, मोहम्मद इकबाल, सैयद अहमद खान या अब्दुल गफ्फार खान। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, सैयद अहमद खान। तो 1875 में जो है ये संस्था खोली गई थी जिसका नाम था ओरिएंटल कॉलेज ऑफ अठारह सौ अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की गई थी 1875 में, जो मुसलमानों के पुनरुत्थान के लिए काफ़ी हद तक उत्तरदायी था। अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक सर सैयद अहमद खां भी। क्वेश्चन नंबर 19 पर आते हैं। अठारह में कलकत्ता में स्थापित मोहम्मडन लिटरेटरी सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? दिया है मिर्जा गुलाम अहमद, सैयद अहमद खान, सर सैयद अहमद खान या नवाब अब्दुल लतीफ़। यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका डी, नवाब अब्दुल लतीफ़। कोलकाता में ये खोली गई थी। स्थान पूछे कहाँ पर, तो यहाँ पर दिया भी है कलकत्ता। क्वेश्चन नंबर 20 पर आते हैं। निम्नलिखित में से किसे बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है? तो बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण के जनक के रूप में जाना जाता है किसे? नवाब सलीमुल्लाह खां, नवाब अब्दुल लतीफ़ खां, अमीर अली या सर सैयद अहमद खां। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, नवाब अब्दुल लतीफ़ खां। क्वेश्चन नंबर 21 पर आते हैं। अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना किसने की थी? मोहम्मद अली जिन्ना, सैयद सादुल्लाह, सैयद अहमद खां या दादा भाई नौरोजी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका सी, सैयद अहमद खां, अलीगढ़। तो ये 1875 याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर 22 पर आते हैं। भोपाल की बेगमों ने, भोपाल की बेगमों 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 ने बीसवीं सदी की शुरुआत में लड़कियों के लिए एक प्राथमिक विद्यालय की स्थापना की थी। तो कहाँ पर की थी ये पूछा जा रहा है। यहाँ पर दिया है अलीगढ़, पुणे, बॉम्बे या लाहौर में। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका ए, अलीगढ़ में, अलीगढ़। क्वेश्चन नंबर तेईस पर आते हैं और अंतिम क्वेश्चन है आज का। मद्रास का वेद समाज से प्रेरित था। तो मद्रास का वेद समाज किससे प्रेरित था? देवबंद आंदोलन से, ब्रह्म समाज से, बहावी आंदोलन से या आर्य समाज से? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, ब्रह्म समाज से। किससे था? ब्रह्म समाज से। यानी आचार्य केशव चंद्र सेन से जो है ने जो है ब्रह्म समाज के एक अखिल भारतीय रूप देने के उद्देश्य से पूरे भारत में अगर देखा जाए तो मद्रास में जो है खासकर वेद समाज तथा महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना हुई थी। तो ये वेद समाज मद्रास से किससे प्रेरित था? तो ब्रह्म समाज से प्रेरित था। तो ये था क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।